नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 अक्टूबर 2020 के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला article farm acts unwanted constitutional adventurism. तो ये आर्टिकल की अगर बात की जाए और इसके साथ साथ एक और आर्टिकल आज के एडिटोरियल में छपा है जो है आपका ये वाला एन Unconstitutional हार्वेस्ट। कहीं ना कहीं इसमें ये जो फार्म लॉज आए हैं नए, इनके कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की बात की है, तो इनके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं आपको एक ही जगह बता दूंगा। ओके, तो ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे। उसके बाद breaking the law over Brexit, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, प्रॉपर तरीके से इसमें एनालाइज कर रखा है कि कैसे जो बोरिस जॉनसन है उन्होंने Withdrawal Agreement की जो शर्तें हैं उनको तोड़ रखा है और कैसे यहाँ पे इंग्लैंड में इस तरीके की सिचुएशंस बन रही है कि इंग्लैंड भी चार भागों में टूट रखा है। तो मैं मैप से आपको दिखाऊंगा कि इंग्लैंड कौन से चार भागों से मिलके बना है और कैसे हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव के चलते जो लेटर, जो इनका latest internal market reform bill आया है वो यूके की स्टेबिलिटी को हर्ट कर सकता है। नॉर्दर्न आयरलैंड में जो इतने सालों के बाद पीस आया है, वायलेंस खत्म हुआ है गुड फ्राइडे एग्रीमेंट के थ्रू, उसको बेकार कर सकता है। तो ये सब चीजों के बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है, ये भी देखेंगे। फिर नेक्स्ट है India needs a rainbow recovery plan. अभी रेनबो रिकवरी प्लान में यहाँ पे रेनबो न्यू डील की बात कर रहे हैं। अभी रेनबो न्यू डील में यहाँ पे कैसे हमारी एनवायरनमेंट को सस्टेन करना है उसकी बात करी जा रही है, कैसे फार्मर्स का, फिशरीज का सस्टेनेबल प्रोडक्शन को लेके आना है इसकी भी बात की जा रही है, लोगों के लाइवलीहुड और लाइफस्टाइल को सस्टेनेबल तरीके से आगे लेके जाओ इसकी बात हो रही है। फिर साथ साथ अलग अलग सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी जैसे कि वुमेन, एलजीबीटी, दलित, आदिवासी, लैंडलेस, इनके लिए क्या-क्या अच्छा किया जा सकता है इसकी बात हो रही है। और कहीं ना कहीं एंड में ऑथर बोल रहे हैं कि मैं जो पॉलिसी बता रहा हूं और ये जो आत्मनिर्भर भारत वाली जो पॉलिसी है जहां पे नरेंद्र मोदी साहब और जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो सब कुछ प्राइवेट कैपिटलिस्ट के हाथ में दे रहा है, ये बिल्कुल अलग है। ओके, तो कहीं ना कहीं जो सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसी है इस समय पे कि प्राइवेट प्लेयर्स को बहुत ज्यादा बढ़ावा दे रही है सेंट्रल गवर्नमेंट, उसके अगेंस्ट बात कर रहे हैं यहाँ पे ऑथर। ओके, तो इनकी एक अलग तरीके की पॉलिसी है, तो इस पॉलिसी को भी एक बार देखेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या मेरिट है इनकी पॉलिसी में। उसके आगे हम लोग आज डिस्कस करेंगे पीपल्स कोर्ट। देखिए, मध्य प्रदेश में 28 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाई इलेक्शन होने वाले। क्यों बाई इलेक्शन होने वाले? क्योंकि 25 एमएलएज ने, जो कि कांग्रेस के एमएलएज थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया। मोस्ट प्रॉब्ली ये कांग्रेस वाले एमएलएज अब बीजेपी ज्वाइन करेंगे, फिर से इलेक्शन लड़ेंगे। और कुछ तीन लोगों की मृत्यु हो गई थी शायद, तो उसके चलते आप कह सकते हो कि टोटल 28 सीटों पे फिर से इलेक्शन होने वाले हैं, जिनको बोला जाता है बाई इलेक्शन। बाई इलेक्शन का मतलब यही होता है कि किसी एक सिटिंग स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट पे या लोकसभा की सीट पे जो लेजिस्लेटर है वो रिजाइन कर देता है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो वहां पे बाई इलेक्शंस कंडक्ट कराए जाते हैं, दोबारा इलेक्शंस कंडक्ट कराए जाते हैं, तो वही इलेक्शन होने वाले हैं। तो इसमें कुछ पॉलिटिक्स बता रखी है, इसको एक या दो मिनट में देख लेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे पैंडेमिक पीक की।
जो केस लोड है इंडियन इकोनॉमी का वो थोड़ा सा घट रहा है। यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिक्स की बात की गई है, जैसे टेस्ट पॉजिटिविटी रेट की बात की गई है, तो 100 टेस्ट हुए तो उसमें कितने परसेंट हमारा टेस्ट पॉजिटिव रेट है, यानी 100 में से कितने लोगों को कोरोना वायरस निकला अगर 100 लोगों की टेस्टिंग हुई। तो टेस्ट पॉजिटिविटी रेट को लेके और नंबर ऑफ केसेस को लेके और इन सब चीजों को यूएस के साथ कंपेयर करके कुछ फैक्ट्स यहाँ पे ऑथर ने डेसिफर करने की कोशिश की है, इसको बात करेंगे। और फाइनली ये आर्टिकल है reimagining education in an India at 100 in 2047 a teacher's role. देखिए बात ये है 2047 में हमारी आज़ादी के 100 साल पूरे हो जाएंगे। अभी इन 100 सालों में हमने एजुकेशन के फील्ड में एक्चुअली में क्या पाया, इसकी एक एनालिसिस है। इस आर्टिकल को डिस्कस करने का समय नहीं था दोस्तों, तो इस एक आर्टिकल को आज मैं स्किप कर रहा हूं। सारे आर्टिकल्स डिस्कस करने थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। तो अब हम चलते हैं शुरू में किस पे, अब हम शुरुआत करते हैं आपका ये पहले आर्टिकल से, farm act unwanted constitutional adventurism. तीन फार्म एक्ट्स पास हुए हैं पार्लियामेंट से, उनका नाम लेने की जरूरत नहीं है। Farmers produce trade and commerce act 2020, farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services act 2020, essential commodities amendment act 2020। अभी देखिए यूपीएससी मेंस आने वाला है 2020 का 4 महीने के बाद, वहां पे फार्म लॉ से रिलेटेड आपसे सवाल पूछे जाएंगे। अगर ये तीनों एक्ट आपको याद है और किसी क्वेश्चन में आप लिख देते हो एज सच, तो उसको लगेगा कि हाँ भाई इस बंदे ने थोड़ी प्रिपरेशन की है। आप सिर्फ Farm Bills लिखोगे, 3 Farm Bills, तो उससे आपकी प्रिपरेशन की डेप्थ नहीं नजर आएगी। अब आप रट सक रट के लिख सकते हो वहां पे तो वेल एंड गुड। कभी यहां पे बोला यह जा रहा है कि एग्रीकल्चर तो भैया देखिए स्टेट का डोमेन है, इसके ऊपर यूनियन गवर्नमेंट के पास क्या अथॉरिटी है लेजिस्लेट करने की, किस बेसिस पे यूनियन गवर्नमेंट ने इन फार्म एक्ट्स को यहाँ पे लागू किया है, इसको देखेंगे। और क्या कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी है इन फार्म एक्ट्स की, यानी कि चलो अब ये पार्लियामेंट से एक बार को मान लो कि ये पास हो गए हैं, तो क्या इनको इंप्लीमेंट करने से रोका जा सकता है। सबसे पहले बात की कि जो एग्रीकल्चर है that is a state subject in the constitution. तो जो स्टेट लिस्ट है आपकी उसमें एंट्री नंबर 14 है आपका क्या, एग्रीकल्चर। और इसी स्टेट लिस्ट में जो एंट्री नंबर 26 है वो है trade and commerce within the state. फिर एंट्री नंबर 27, एक मिनट, एंट्री नंबर 26 है trade and commerce within the state, और एंट्री नंबर 27 है refers to production, supply and distribution of goods. Entry 28 है मार्केट्स एंड फेयर। तो 14 नंबर पे है एग्रीकल्चर, 26 नंबर पे है आपका trade and commerce within the state, 27 पे है refers to production, supply and distribution of goods, 28 पे है मार्केट एंड फेयर्स। इसीलिए बोला जाता है कि देखिए एग्रीकल्चर पूरी तरीके से स्टेट का डोमेन है और intra state marketing in agriculture ये भी स्टेट का डोमेन है। अगर आप एंट्री 14, एंट्री 26, एंट्री 27 और एंट्री 28 को कोट करते हो, बहुत इंपॉर्टेंट एंट्रीज हैं लिस्ट 2 की, भाई हो सके तो इनको अपने दिमाग में रखिएगा।
ओके, आगे बात की जाए, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की बात की जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये फार्म बिल लेके आए, तो प्राइमा फेसी तो आपको ये लगेगा कि तो एंट्री 14 है, 26 है, 27 है, 28 है, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने वायलेट किया, बिल्कुल किया, बट इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने वायलेट कैसे किया? ये जो पार्लियामेंट का पासेज है ना फार्म बिल्स का, this is basically an extraordinary step. और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने इन्वोक किया है entry 33 in the concurrent list, यानी जो थर्ड लिस्ट होती है कॉन्करेंट लिस्ट, उसकी एंट्री 33 का इस्तेमाल किया है। कॉन्करेंट लिस्ट की एंट्री 33 क्या बोलती है? Entry 26 and 27 in the list 2 are subject to provisions of entry 33 of list 3। यानी कि एंट्री नंबर 26 एंड 27 इन लिस्ट 2 क्या बोलती थी एंट्री 26 एंड 27? 26 बोल रही है trade and commerce within the state, 27 बोल रही है production, supply and distribution of goods. यानी कि अगर एंट्री 14 को 26 और 27 के साथ आप मिला देते हो तो कुल मिला के एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स को स्टेट के अंदर कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, मार्केट किया जाएगा, सप्लाई किया जाएगा, प्रोड्यूस किया जाएगा, ये सब किसके अंदर आ गया? स्टेट गवर्नमेंट के आ गया। लेकिन entry 33 of the concurrent list क्या बोल रही है, देखिए क्या लिखा हुआ है, trade and commerce in the production, supply and distribution of products of the industry where the control of such industry of union is declared by the parliament. ये पूरा पूरा पढ़ लीजिए आप, क्या बताया जा रहा है यहाँ पे। इंपॉर्टेंट शब्द है subject to the provisions of entry 33 of list 3, यानी एंट्री 26 और 27 की एप्लीकेबिलिटी सब्जेक्ट टू एंट्री 33। और एंट्री 33 क्या बोल रहा है कि भाई production, supply and distribution, trade and commerce in the products of any industry where the control of such industry by the union is declared by parliament by law to be expedient in public interest in imported goods of the same kind of such projects. अरे अगर पार्लियामेंट को लगता है कि किसी पर्टिकुलर कमोडिटी में ये पब्लिक इंटरेस्ट में है कि वो एंट्री 33 के अंदर उससे रिलेटेड नियम कानून बनाए तो वो बना सकते हैं। तो इस केस में एंट्री 33 एंट्री 26 को सुपरसीड कर सकती है और एंट्री 27 को सुपरसीड कर सकती है। और बी पॉइंट देखिए, बी पॉइंट में आ जाते हैं food stuffs including edible oil seeds and oil. अभी फार्म प्रोडक्ट्स तो फूड स्टफ से ही रिलेटेड होते हैं, फिर कैटल फॉडर, रॉ कॉटन। तो एंट्री 33 में फूड स्टफ वाली चीज भी आ गई और साथ साथ ये भी आ गया कि पार्लियामेंट एंट्री 26 एंड 27 ऑफ लिस्ट 2 को स्किप कर सकता है entry 33 of the concurrent list की ताकत से, अगर पब्लिक इंटरेस्ट में है वो और अगर फूड स्टफ के लिए है। बस ये दो चीजें मिल गई हमारे सरकार को, और सरकार ने एंट्री 33 का इस्तेमाल करके सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट की जो स्टेट लिस्ट की आपकी यूनियन लिस्ट सेकेंड लिस्ट की 26 और 27 वाली एंट्री है उसको ओवरराइट कर दिया, एंट्री 33 के चलते ये फार्म बिल को पास करा दिया।
अब देखो एंट्री 33 की अगर आप बात करो तो क्या एंट्री 33 को ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में रखा गया था? बिल्कुल नहीं दोस्तों। जब हमारा ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन प्रोमुलगेट हुआ था तो entry 33 was not in our constitution. Entry 33 को लिस्ट 3 में जोड़ा गया कॉन्स्टिट्यूशन थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1954 के थ्रू। और यहाँ पे अब तक अगर आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि मैं कौन सी लिस्टों की बात कर रहा हूँ, मतलब आपकी तैयारी थोड़ी गड़बड़ चल रही है, आपने मेरी पॉलिटी लक्ष्मीकांत की वीडियोस नहीं देखी। आपको पता है कि हमारे संविधान के सतवें शेड्यूल में, सेवेंथ शेड्यूल में तीन लिस्ट दे रखी है, union list, state list, concurrent list. Union list में वो सब्जेक्ट है जिनमें केवल यूनियन गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, स्टेट लिस्ट में वो सब्जेक्ट है जिसमें केवल स्टेट गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, कॉन्करेंट लिस्ट में वो सब्जेक्ट है जिसमें स्टेट गवर्नमेंट यूनियन गवर्नमेंट दोनों लॉ बना सकती है। तो ये जो एंट्री नंबर 14 एग्रीकल्चर, 26, 27, 28, ये है स्टेट लिस्ट, यानी कि आपकी जो सेकंड नंबर वाली लिस्ट है सेवन शेड्यूल में उसकी बात हो रही है। और ये जो एंट्री नंबर 33 है वो लिस्ट 3 में जोड़ा गया है, यानी कॉन्करेंट लिस्ट में जोड़ा गया है। यानी एंट्री नंबर 33 में किसका जुरिस्डिक्शन आ जाता है? सरकार का जुरिस्डिक्शन आ जाता है, केंद्र सरकार का भी जुरिस्डिक्शन आ जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी आ जाता है। और एंट्री 33 को लिस्ट 3 यानी कि concurrent list of the seven schedule में जोड़ा गया था तीसरे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट उन्नीस सौ चौवन के थ्रू, 1954 के थ्रू। अब आप देखो दोस्तों, जब constitution third amendment bill pass हुआ था ना, तब काफी बवाल हुआ था। इस बिल को ज्वाइंट कमेटी में रेफर किया गया था। और आप सोचिए 1954 में थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल लाया गया था, जब केंद्र में कांग्रेस की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी थी। उस समय पे भी अगर कुछ ऐसे लोग थे जो कि इस थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को अपोज कर रहे थे, तो मतलब ये लोग उस समय पे ये समझ रहे थे कि इस तरीके की जो एंट्रीज हैं, जैसे कि entry number 33 of concurrent list, ये आगे जाने वाले समय में फेडरलिज्म को अफेक्ट कर सकती हैं। जो ज्वाइंट कमेटी बनाई गई थी, उस ज्वाइंट कमेटी ने सीवियर अपोजिशन किया था इस बिल का। किस बिल का? थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल का। और थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल का सीवियर अपोजिशन किस बेसिस पे किया गया था, मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, एक आर्टिकल था हमारे संविधान का जिसका नाम था आर्टिकल नंबर 369। इस आर्टिकल नंबर 369 में क्या था? आर्टिकल नंबर 369 में यह था कि हमारे संविधान के प्रोमुलगेट होने से 5 साल तक सेंट्रल गवर्नमेंट को यह ताकत दी गई थी कि भैया एग्रीकल्चर से रिलेटेड अगर कोई चीज वो बनाना चाहें तो बना सकते हैं, भले वो स्टेट लिस्ट में हो। तो मैं आपको बता देता हूं, आर्टिकल 369 को अगर आप चाहो तो जाके पढ़ भी लो, वैसे तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है अभी के, लेकिन आप चाहो तो इसको इंपॉर्टेंट बना सकते हो अगर किसी मेंस के एग्जाम में इस आर्टिकल को आप कोट कर दो प्रॉपर तरीके से। मैं आपको बताता हूं, article 369 in the constitution of India में क्या बोलता है? Temporary power of parliament to make laws with respect to certain matters in the state list as if they were matters in the concurrent list. तो ये बोला गया कि देखिए कॉन्स्टिट्यूशन हमारा प्रोमोलगेट हुआ, तो ये बोला गया कि 5 साल तक के टाइम पीरियड, यानी जब कॉन्स्टिट्यूशन कमेंस हुआ उसके 5 साल तक, यानी 1950 में 26 जनवरी 1950 को अगर हमारा संविधान प्रोमोलगेट हुआ और हम रिपब्लिक बन गए, उसके 5 साल तक टेम्परेरी पावर दी जा रही है पार्लियामेंट को कुछ मैटर्स में लॉ बनाने की जो कि स्टेट लिस्ट में है, और वो इस तरीके से लॉ बना सकते हैं कि एज if वो स्टेट लिस्ट में ना होके कॉन्करेंट लिस्ट में। ये इसलिए रखा गया था, इसको एक ऐसे टेम्परेरी प्रोविजन रखा गया था ताकि एग्रीकल्चर की फील्ड में जो हमारे पास कमियां हो रही हैं उन कमियों के साथ डील किया जा सके। कुछ और भी इसके रीजंस थे। अब हुआ ये कि जब ये थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल 1954 आया तो जो ज्वाइंट कमेटी में मेंबर थे उन्होंने क्या बोला कि देखो ये जो आर्टिकल 369 है इसमें पार्लियामेंट को ताकत केवल पांच साल के लिए दी गई है, तो आप पांच साल तक स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट के ऊपर नियम कानून बना सकते हो as if they are in the concurrent list. लेकिन आप ये क्या कर रहे हो, आप तो इस थर्ड अमेंडमेंट बिल के थ्रू इस पावर को परमानेंट कर रहे हो, मतलब आप आर्टिकल 369 को इनडायरेक्टली परमानेंट कर रहे हो, जबकि वो 1955 में लैप्स कर जाएगा। तो इस बेसिस पे थर्ड अमेंडमेंट बिल का जो ये आपका 1954 का थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल था, जिसके थ्रू एंट्री 33 को जोड़ा गया था कॉन्करेंट लिस्ट में, इसको उस समय पे बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था और ये बोला गया था कि इससे स्टेट की ऑटोनॉमी चली जाएगी, स्टेट्स की पावर चली जाएंगी, फेडरलिज्म के सिद्धांत के बिल्कुल अगेंस्ट है ये, इस तरह की बातें उस समय पे भी हो रही थी। फिर उस समय पे बहुत से अपोजिशन मेंबर्स ने यह भी कहा कि देखिए ये जो आपको ताकत दी गई आर्टिकल 369 के अंदर, ये इसलिए दी गई क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल फादर्स को भी ये पता है कि जो भी खराब सिचुएशन है इंडिया के सामने वो टेम्परेरी है। पांच साल के लिए अगर आर्टिकल 369 में लिखा है तो क्यों लिखा है, क्योंकि उनको भी मालूम है कि ये प्रॉब्लम टेम्परेरी है, धीरे धीरे चली जाएगी। तो टेम्परेरी प्रॉब्लम को टेम्परेरी तरह से सॉल्व करो ना, परमानेंट सॉल्यूशन क्यों ढूंढ रहे हो उसका? मतलब आप स्टेट की पावर्स को परमानेंटली क्यों अफेक्ट करो, ये बातें बोली गई। फिर कुछ और चीजें यहाँ पे निकल के आई, जैसे कि अशोक मेहता साहब ने क्या बोला। अशोक मेहता साहब ने बोला कि अभी ये 1954 की बात है, 1954 में अशोक मेहता साहब बोल रहे हैं कि सेंटर स्टेट में ट्रेड एंड कॉमर्स के ऊपर कंट्रोल करना चाहता है। कल की डेट में हो सकता है कि सेंटर स्टेट में क्रॉप प्लानिंग और कल्टीवेशन किस तरीके से होगा इसके ऊपर भी कंट्रोल करना चाहे, और ये बात बिल्कुल सही हो गई है। 2020 के जो Farm Bills हैं यहाँ पे सेंटर स्टेट में ट्रेड और कॉमर्स के ऊपर कंट्रोल करना चाहता है, ये बात बिल्कुल सही हो गई है। मतलब एक इंक्रोचमेंट हो रहा है स्टेट्स के राइट के ऊपर, और ये जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है जिसके थ्रू स्टेट की गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशनली इलेक्ट होके आती है तो बेकार हो रहा है। हमारे देश के जो फेडरल सिद्धांत है उनको तो आप सीधे सीधे तोड़ रहे हो। ओके, अब यहां पे जुडिशरी आती है। जुडिशरी का क्या कहना है इसको समझना बहुत जरूरी है। 1954 के बाद बहुत से जजमेंट दिए सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए, the Supreme Court of India has upheld the legislative powers of the state in intra state agriculture marketing. Most notable was the ruling of five judge constitution bench in ITC Limited versus APMC and others 2002. The Tobacco Board Act 1975 has brought the development of tobacco industry under the center. देखते हैं 1954 के बाद देखिए 2002 में एक केस था जिसका नाम था ITC Limited versus APMC and others 2002। इस केस में सुप्रीम कोर्ट की पांच जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने अपना डिसीजन सुनाया। प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम ये थी कि टोबैको बोर्ड एक्ट आ गया 1975 का, और टोबैको बोर्ड एक्ट 1975 के अंदर पार्लियामेंट के पास ताकत आ गई टोबैको से रिलेटेड। लेकिन जो बिहार का एपीएमसी एक्ट था उसने टोबैको को एज एन एग्रीकल्चर प्रोड्यूस माना था। अभी बिहार के एपीएमसी एक्ट में अगर टोबैको एक एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है तो बिहार की एपीएमसी मंडी में टोबैको के ऊपर, टोबैको मतलब अनप्रोसेस्ड टोबैको लीव्स के ऊपर भाई एक छोटी सी लेवी ले सकते हैं, टैक्स ले सकते हैं। तो भाई अब सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रॉब्लम हो गई। सेंट्रल गवर्नमेंट तो बोल रही कि हमने तो टोबैको बोर्ड एक्ट पास किया है, टोबैको से रिलेटेड चीजें हमारे पास आ गई हैं, तुम कैसे अपनी मंडी में टोबैको लीव्स के ऊपर लेवी ले रहे हो, छोटा सा टैक्स ले रहे हो। तो भैया दोनों बिहार की सरकार और केंद्र की सरकार सुप्रीम कोर्ट के पास चली गई। और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्या बोला, पहले सुप्रीम कोर्ट से पहले भी क्या हुआ था कि एपीएमसी एक्ट सेंट्रल एक्ट को रिप्यूट कर रहा है। देखिए, an earlier judgment held that the state APMC Act will be repugnant to the central act. यानी इससे पहले जो एक जजमेंट आया उसमें बोला कि सेंट्रल एक्ट सर्वे सर्वा है, स्टेट एपीएमसी का act is inferior to central act, तो जो बिहार की सरकार है वो लेवी नहीं ले सकती टोबैको लीव्स पे। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि नहीं, the constitution bench upheld the validity of state APMC and ruled that, मतलब स्टेट एपीएमसी का जो एक्ट था जो कि इन tobacco leaves, unprocessed tobacco leaves के ऊपर छोटा सा टैक्स लगा रहा था, उसको सही बोला इस कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने। और इसने बोला market fees can be charged from ITC under the state IPMC act. State laws become repugnant only if state and center enact laws on the same subject matter under an entry in list 3. In those cases outside list 3, one has to first examine if the subject matter was an exclusive entry under list 1 or list 2. तो सुप्रीम कोर्ट ने बिहार की सरकार की फेवर में कैसे डिसीजन दिया? पहली बात तो उन्होंने ये बोला कि देखिए स्टेट लॉस तब इंफीरियर हो जाएंगे यूनियन लॉ के अगर यूनियन ने भी कॉन्करेंट लिस्ट के उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर एक ऐसा स्पेसिफिक लॉ बना रखा है जो स्टेट को हटाता है, स्टेट के लॉ को। ऐसा कुछ यहां पे था नहीं। दूसरी चीज, अगर कोई चीज कॉन्करेंट लिस्ट में नहीं है तो पहले तो यह चेक किया जाएगा कि वो एग्जैक्टली यूनियन लिस्ट में आ रही है, स्टेट लिस्ट में आ रही है, और जिसके पास भी वो एग्जैक्टली होगी उसके नियम कानून को यहां पे वरीयता दी जाएगी। अगर फार्म एक्ट ऑफ 2020 की अगर आप बात करो तो यहां पे आप कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल्स को ढूंढे जाने की बात हो रही है। देखिए यहां पे बड़ा जबरदस्त चीज लिख रखी है। In the case of farm acts of 2020 the applicable points are A and C. कौन सा कौन सा? ए और सी, ये दो एप्लीकेबल पॉइंट्स है। State should continue to charge mandi taxes from private markets anywhere in the notified area regardless of the central act. अब आप देखो दोस्तों यहाँ पे जो आपका एपीएमसी, जो आईटीसी वर्सेस बिहार एपीएमसी वाला केस था, वहां पे ये बोल दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि मार्केट फीस चार्ज की जा सकती है आईटीसी से, से अंडर स्टेट एपीएमसी एक्ट। तो उसके बेसिस पे यहां पे ऑथर क्या बोल रहा है कि भले ही प्राइवेट मंडियां खोल दी हो इन Farm Bills के अंदर, किसने, सरकार ने, इन प्राइवेट मंडियों में भी स्टेट अपने मार्केट टैक्सेस को लगा सकती है। अब ये बहुत बड़ी चीज है बोली जा रही है, बहुत ज्यादा बड़ी चीज है। और यहां पे 100% जुडिशरी का इन्वॉल्वमेंट होगा। मैं बताता हूं क्यों, क्योंकि एंट्री नंबर 26 और एंट्री नंबर 27 को वायलेट कर रही है एंट्री नंबर 33 जो कि कॉन्करेंट लिस्ट की है। ओके, एंट्री नंबर 14 को नहीं कर रही है। एंट्री नंबर 14 इज एग्रीकल्चर, आप समझिए, entry number 14 is agriculture in state list और एग्रीकल्चर पूरी तरीके से स्टेट का सब्जेक्ट है। जो एंट्री नंबर 33 है कॉन्करेंट लिस्ट की, वो 26 एंड 27 ऑफ द स्टेट लिस्ट को वायलेट कर रही है, लेकिन 14 को तो वायलेट नहीं कर रही है ना। तो इस हिसाब से एग्रीकल्चर स्टेट के पास है, तो इन एग्रीकल्चर जो प्राइवेट मंडी खुलेंगे वहां पे टैक्स लगा सकती है राज्य की सरकार। उसके बाद एक और चीज यहां पे यह बोला गया है कि जो आपका एंट्री नंबर 28 है, जिसको बोला गया है market and fairs, entry number 28 market and fairs is not subject to entry number 33 in list 3। और मार्केट और फेयर्स बेसिकली किसके अंदर आता है, स्टेट गवर्नमेंट के आता है। और एपीएमसी मंडी या कोई भी प्राइवेट मंडी खुलेगी वो क्या है, वो एक मार्केट है। तो markets are under the jurisdiction of state government, तो वहां पे टैक्स लगा सकती है राज्य की सरकारें। तो यहां पे एक लीगल वैलिडिटी की बात हो रही है, ये Farm Bills constitutional है या नहीं है, इस चीज की बात हो रही है। पक्का 100% ये केस जुडिशरी में जाने वाला है, सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस पहुंचेगा। जब राज्य की सरकारों में ये बिल पहुंचेगा, जो भी अपोजिशन रूल स्टेट है वो इन प्राइवेट मंडियों के ऊपर भी टैक्स लगाने की कोशिश करेंगे। 100% ये केस जुडिशरी में जाने वाला है, सुप्रीम कोर्ट में जाने वाला है। सुप्रीम कोर्ट से पूछा जाएगा साहब हम क्या करें। देखते हैं आगे क्या होता है। Pandemic peak, the economy needs to be unlocked with caution without resort to irrational optimism. Irrational मतलब अनकैनी, मतलब बिना दिमाग के लिया हुआ डिसीजन। इस आर्टिकल में दो और शब्द निकल के आ रहे हैं जिनके मतलब आपको पता होना चाहिए। एक तो है एफेमेरल। एफेमेरल एक ऐसी चीज होती है lasting for a very short time, इसको बोला जाता है एफेमेरल। अनड्यूलेटिंग मतलब वेवी मूवमेंट, ऊपर जाना फिर नीचे आना, फिर ऊपर जाना फिर नीचे आना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका स्टेट स्टॉक्स के दाम ऊपर आते हैं नीचे आते हैं, ऊपर आते हैं नीचे आते हैं, तो आप बोल सकते हो अनड्यूलेटिंग। लेकिन अनड्यूलेटिंग में ये बोला जाता है the action of moving smoothly up and down. तो स्टॉक्स के दाम smoothly up and down move नहीं करते हैं। बेसिकली अनड्यूलेशन का मतलब ऊपर जाना नीचे जाना। यहाँ पे जो एफेमेरल अनड्यूलेशन है ना, ये बेसिकली कोविड नाइनटीन के केसेस के रिस्पेक्ट में बोला जा रहा है कि ऊपर जा रहे हैं नीचे आ रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं नीचे आ रहे हैं दुनिया भर में। चलिए देखते हैं कि भाई इस आर्टिकल में क्या बोला गया है। बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, कुछ खास इसमें है नहीं। बहुत सारे क्वार्टर्स में ये बातें हो रही कि इंडिया अपने पीक पे पहुंच चुका है, अब कोविड नाइनटीन के केसेस इंडिया में नहीं बढ़ेंगे, ब्ला ब्ला, इस तरीके की बहुत सी बातें हो रही हैं। आप देखिए पहले नब्बे हजार केस आ रहे थे, तिरासी हजार पे आ गए पर डे पे, और नीचे जाने की यहाँ पे बात हो रही है, मतलब पचहत्तर हजार पर डे पे भी आ चुके हैं, कम आ चुके हैं।
दो अक्टूबर की बात की जाए तो दो अक्टूबर को 81,484 केसेस आए थे। कहा जा रहा है कि शायद ये थोड़े कम हो। चलिए अच्छी बात है, ये एक अच्छी खबर है। इसके साथ साथ ये भी बोला जा रहा है कि भाई जो टेस्ट पॉजिटिविटी रेट है वो कम हो रहा है। टेस्ट पॉजिटिविटी रेट वैसे भी कम होगा दोस्तों, जब नंबर ऑफ लोगों की टेस्टिंग बढ़ेगी तो ऑब्वियसली बात है टेस्ट पॉजिटिविटी रेट कम होगा। ओके, लेकिन यहां पे ये समझ लेना कि इंडिया में पीक पहुंच चुका है, ये इररेशनल ऑप्टिमिज्म है, ये गलत है, ठीक है ना। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि इंडिया में हम पीक पे पहुंच चुके हैं और अब केसेस कोविड नाइनटीन के नीचे ही जाएंगे, this is basically irrational optimism. ऐसा क्यों बोला जा रहा है? ऐसा इसलिए बोला जा रहा है कि जो Indian Council of Medical Research के हेड हैं उन्होंने भी ये बोल दिया है कि जो second all India serological survey करवाया गया उसमें यह पता चला कि seven percent of the Indians are expose to virus. और मान लीजिए 130 करोड़ लोगों की आबादी है तो इसका सात परसेंट आप आराम से निकाल सकते हो। ओके, तो ये निकल के आ गया लगभग इक्यानवे लाख। तो ओ सॉरी इक्यानवे लाख नहीं, नौ करोड़ दस लाख। तो मतलब 130 करोड़ में 9 करोड़ 10 लाख लोगों, लोग एक्सपोज हो चुके हैं कोरोना वायरस से। तो कहीं से भी आप, हम ये नहीं कह सकते कि हम अभी पीक पे पहुंच गए हैं। और हेल्थ मिनिस्ट्री की भी बात आई कि भैया हम कहीं से भी हर्ड इम्यूनिटी के पास नहीं है, अभी और भी केसेस आने वाले हैं। अगर आप यूएस की बात करो तो जुलाई में यूएस में सत्तर हजार केसेस आ रहे थे दिन के, सितंबर में वो चौबीस हजार केसेस पे पहुंच गए दिन के, और इस बार इस हफ्ते में फिर से पचास हजार केसेस पहुंच गए दिन के। भैया प्रेसिडेंट साहब और उनकी वाइफ को, फर्स्ट लेडी को भी कोरोना हो गया। तो कुल मिला के ये जो कोरोना आपको लग रहा है कि नीचे जा रहा है, ये एक्चुअली में नीचे जा रही नहीं आ रहा है, ये कभी भी बढ़ जाएगा। अगर आप तेईस सितंबर के डाटा को कंपेयर करो इंडिया में, तो इंडिया में तेईस सितंबर को जो टेस्ट पॉजिटिविटी रेट था वो था eight point five two percent. Test positivity rate समझ रहे हो ना कि भैया सौ लोगों की टेस्टिंग हुई या मान लीजिए हजार लोगों की टेस्टिंग हुई, ये इनफैक्ट आपको कहना चाहिए दस हजार लोगों की टेस्टिंग हुई, सौ लोगों की टेस्टिंग हुई तो एट पॉइंट फाइव टू लोगों को कोरोना पॉजिटिव निकला। दस हजार लोगों की टेस्टिंग हुई तो आपका आठ सौ बावन लोगों को कोरोना पॉजिटिव निकला। तो ये टेस्ट पॉजिटिविटी रेट चल रहा है। ये टेस्ट पॉजिटिविटी रेट चार अक्टूबर को eight point two nine percent पे आ गया। तो आप कह सकते हो कि हम एट पॉइंट फाइव टू परसेंट से एट पॉइंट टू नाइन परसेंट पे आ गए हैं, तो ये इंप्रूवमेंट है। लेकिन डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस क्या बोलती हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की गाइडलाइंस ये बोलती हैं कि भैया सेफ्टी बैरियर है पांच परसेंट से कम, टेस्ट पॉजिटिविटी रेट पांच परसेंट से कम निकल के आ रहा है तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई स्टेबलाइज सिचुएशन है, बहुत ज्यादा कम्युनिटी लेवल पे नहीं फैल रहा है कोरोना वायरस। लेकिन ऐसा है नहीं, पांच परसेंट से तो बहुत ज्यादा ऊपर है। और सबसे खास बात दोस्तों ये है कि अब आ रही है सर्दी। अभी सर्दी के समय पे तो वैसे ही सबको खांसी जुकाम हो जाता है, सर्दियों के समय में वायरस थोड़ा पनप भी जाता है अगर आप नॉर्थ इंडिया की बात करो तो। जब इस वायरस को वेदर नहीं रोक पाया, हम लोगों ने ये सोचा था कि भैया गर्मियां आएंगी तो वेदर कम हो जाए, मतलब ये वायरस कम हो जाएगा। हो रहा ही ना था कि आप सोचिए मार्च और अप्रैल के समय पे जब ये वायरस फैलना शुरू हुआ तो सबको ये लग रहा था कि जैसे समर्स आएंगी वायरस कम हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ, वायरस पूरी तरीके से पनप रहा है। स्ट्रेंजेंट लॉकडाउन लगा, वो वायरस को नहीं रोक पाया। तो बिहेवियर मॉडिफिकेशंस आए लोगों को, वो वायरस को नहीं रोक पा रहा है। तो अब तो सर्दी आने वाली है और सर्दियों में तो वायरस वैसे ही बढ़ेगा, और उसमें भी आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल रहे हो, रिलीजियस कॉन्ग्रेगेशंस खोल रहे हो, स्कूल खोल रहे हो, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोल रहे हो, मॉल खोल रहे हो, तो ये सब चीजें खोल रहे हो, तो कहीं ना कहीं पीक तो भैया एक अलग ही लेवल की आने वाली है आज आगे आने वाले समय में। ओके, तो भैया यहां पे बोला यह जा रहा है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स की अगर आप बात करो तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स तो देखिए इकोनॉमी को खोलने की बात करेंगे ही, क्योंकि वो इकोनॉमिक व्यू पॉइंट से देखते हैं। इस कोरोना वायरस के लॉकडाउन के चलते पूरी की पूरी इकोनॉमी ठप पड़ गई है, तो चीजें पसंद नहीं आई लोगों को। लेकिन कहीं ना कहीं इन फाइनेंस मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स को एक बात ध्यान रखनी चाहिए कि आप सिर्फ इकोनॉमी को देख के अगर ओवरऑल ये भूल जाओ कि देश की हेल्थ सेक्टर को, देश के लोगों को और देश के ह्यूमन रिसोर्स को कोरोना वायरस से कितना नुकसान हो रहा है, तो ये एक सस्टेनेबल और प्रॉपर दिमाग वाली अप्रोच नहीं होगी, ये गड़बड़ अप्रोच हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं इकोनॉमी पे ध्यान देना जरूरी है, बट उसके साथ साथ वायरस के फैलाव को रोकना भी उतना ही जरूरी है। आगे बात करते हैं people's court. By elections in Madhya Pradesh will likely redefine its politics over the longer term. यहां पे क्या बताया जा रहा है, मध्य प्रदेश में रूलिंग बीजेपी गवर्नमेंट है अभी, शिवराज सिंह चौहान उसके सीएम है। अपोजिशन कांग्रेस अभी 28 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी पे इलेक्शन होने वाले हैं 3 नवंबर को। हुआ क्या कि 3 सिटिंग एमएलएस की मृत्यु हो गई अनफॉर्चुनेटली, और 25 कांग्रेस एमएलएस ने रिजाइन कर दिया। अभी 25 कांग्रेस एमएलएस रिजाइन कर चुके हैं और 3 की आप कह सकते हैं कि मृत्यु हो गई है, तो टोटल 28 सीटों पे बाई इलेक्शन होना है। अभी 28 सीटों पे बाई इलेक्शन होना है। मोस्ट प्रॉब्ली जो 25 कांग्रेस ने के एमएलएस ने रिजाइन किया था वो 25 के 25 अब बीजेपी की टिकट पर लड़ने आएंगे। अभी के लिए यहाँ पे जो लोकल पॉलिटिक्स होगी वो कुछ इस तरीके की हो गई है कि मध्य प्रदेश की असेंबली में बीजेपी के पास 107 सीटें हैं, कांग्रेस के पास 88 सीटें हैं। तो बीजेपी को ओवरऑल केवल शायद आप कह सकते हो कि 21 सीटें चाहिए पावर में आने के लिए, ओके, और कांग्रेस को पूरी की पूरी 28 सीटें चाहिए कांग्रेस मतलब पावर में आने के लिए। जो चीफ मिनिस्टर कमलनाथ है वो बेचारे एक साल के लिए चीफ मिनिस्टर रह पाए, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम फिर से आए। यहाँ पे जो मेन गेम खेला है वो ज्योतिरादित्य सिंधिया ने खेला है। ये जो ग्वालियर के आसपास का इलाका है, ये जो भी डिफेक्शन हुए हैं ये ग्वालियर के आसपास के इलाके की असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से ही हुए हैं। और यहाँ पे शायद ये भी हो सकता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को यूनियन कैबिनेट में जगह मिल जाए आगे आने वाले समय में। अभी के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया राज्यसभा मेंबर है बीजेपी की तरफ से, आगे आने वाले समय में हो सकता है इनको यूनियन कैबिनेट में जोड़ा जाए। तो इस तरीके की पॉलिटिक्स चालू है मध्य प्रदेश में। ओके भैया चलते हैं अगले आर्टिकल पे, breaking the law over Brexit. यहां क्या बोला जा रहा है, ये न्यूज काफी दिन से चल रही है, breaking the law over Brexit. भैया ब्रेग्जिट सागा वही सब बातें पहले तो मैंने आपको बताई, फिर से एक बार बता देता हूँ। हुआ क्या है कि जो इंटरनल मार्केट बिल लेके आ रहे हैं हमारे बोरिस जॉनसन साहब, इसको हाउस ऑफ कॉमन से पास करा दिया गया, यानी कि यूके की जो लोअर हाउस है, यूके की पार्लियामेंट की जो लोअर हाउस है, वहां से पास हो गया। अभी इसके बाद एक अप्रोर सा मच गया है यूनाइटेड किंगडम में और पूरी दुनिया में, क्योंकि ऐसा बोला जा रहा है कि यूके यहाँ पे इंटरनेशनल लॉ को तोड़ रहा है। कौन सा इंटरनेशनल लॉ? एक Withdrawal Agreement साइन किया था बोरिस जॉनसन की गवर्नमेंट ने जनवरी 2020 में यूरोपियन यूनियन के साथ, और इस Withdrawal Agreement में ये बोला था कि भाई ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड बाकी रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के साथ जुड़ा हुआ है, इसको जुड़ा रखा जाएगा एक पर्टिकुलर मैकेनिज्म के थ्रू। रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भाई आपका यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड केवल एक कंट्री के साथ लैंड बॉर्डर बनाता है, वो है आपका यूके। इसको मैं फिर से एक बार मैप में दिखा दूंगा, पहले कई बार मैंने दिखाया है। ओके, अब यहां पे बोला जा रहा है कि अगर आप रूल ऑफ लॉ के सिद्धांत को देखो तो ये सिद्धांत यूके से निकला है। तो ये एक आयरनी है कि ये रूल ऑफ लॉ का सिद्धांत यूके से निकला है और यूके ही इंटरनेशनल लॉज को तोड़ रहा है। और यहां पे आप देखोगे कि ब्रैंडन लुइस जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है नॉर्दर्न आयरलैंड के, इन्होंने यूके गवर्नमेंट में के में है ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, और इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स में एडमिट किया है कि ये बिल इंटरनेशनल लॉ को तोड़ेगा in a very specific and limited way. और यूरोपियन यूनियन ने तो इस बिल के अगेंस्ट में लीगल एक्शन भी शुरू कर दिया है। अगर बात की जाए यूके के मैप की, तो यूके में चार कंस्टिट्यूएंट्स आ रहे हैं। एक तो ये मेन इंग्लैंड है जो यहाँ पे, इधर वेल्स नजर आ रहा है, इधर आपको नॉर्दर्न आयरलैंड नजर आ रहा है, इधर स्कॉटलैंड नजर आ रहा है। ये जो ग्रीन पोर्शन है ये नॉर्दर्न आयरलैंड है, ये जो बाकी है ये रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है जो कि एक फ्री कंट्री है, सिर्फ यूके के साथ बॉर्डर बनाती है ये, लेकिन एक्चुअली में ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। अभी बोला यह जा रहा है कि ये जो ब्रेग्जिट हो रहा है और जिस तरीके से बोरिस जॉनसन इस ब्रेग्जिट को कर रहे हैं, ये इंग्लैंड को टुकड़ों टुकड़ों में बांट देगा। यानी कहीं ना कहीं इंग्लैंड के अंदर जो बाकी कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, जैसे कि वेल्स है, स्कॉटलैंड है, आपका ये नॉर्दर्न आयरलैंड है, ये सब यूके से निकलने वाली बात हो जाएगी। कहीं ना कहीं जिस तरीके से ब्रिटेन Withdrawal Agreement के जो भी प्रोविजन है उनको तोड़ रहा है, ब्रिटेन अपने आप को तोड़ने की बात बोल रहा है, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं। तो ब्रिटेन अपने आप को तोड़ने की बात कैसे बोल रहा है, तो चार चीजें याद रखिएगा। इंग्लैंड में स्कॉटलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड, वेल्स, ये सब आते हैं। तो ये पूरा इंग्लैंड का नक्शा आपके सामने बना हुआ है ग्रीन में। चार कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट्स हैं। अगर आपसे पूछा जाए चार कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट्स कौन से हैं तो याद रखिएगा। अब यहां पे जब ये आवाज उठी और बोरिस जॉनसन से पूछा गया कि भैया आप जिस तरीके से ब्रेग्जिट कर रहे हो इस तरीके से तो यूके टूट जाएगा, तो मिस्टर जॉनसन ने बोला कि यूके हमारे इंटरनल मार्केट रिफॉर्म बिल से नहीं टूटेगा, यूके को तोड़ने की साजिश तो यूरोपियन यूनियन के अंदर हो रही है, तो यूके की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को नुकसान यूरोपियन यूनियन से है, इस इंटरनल मार्केट रिफॉर्म बिल से नहीं है।
अब होने वाला क्या है? होने वाला ये है कि अगर ये ब्रेग्जिट प्रोसेस जिस तरीके से लेके जा रहे हैं बोरिस जॉनसन साहब, उससे होगा क्या? उससे ये होगा कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड है और इस समय पे जो यूके का पार्ट है, जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है, उसके बीच में एक हार्ड बॉर्डर हो जाएगा। यहां देखिए, ये मैं फिर से दिखा देता हूं आपको, ये एक बॉर्डर नजर आ रहा है, ओके। और ये जो बॉर्डर है आपका नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड में, ये बॉर्डर काफी पोरस है, तो लोग एक दूसरे की साइड जा सकते हैं। फ्री मूवमेंट्स ऑफ गुड्स है, ये फ्री मूवमेंट ऑफ गुड्स और फ्री मूवमेंट ऑफ पीपल बंद हो जाएगा। बोला ये जा रहा है कि दोनों जगहों पे जो पीपल है उनके अंदर काफी पुराने कल्चरल कनेक्ट्स हैं। अभी अगर आप इस आने जाने को और कल्चरल कॉन्टैक्ट्स को तोड़ दोगे तो ये एक्चुअली में सही नहीं है। और इस चीज को रोकने की कोशिश ईयू बहुत शुरू से हो रहा था। बोरिस जॉनसन से पहले थेरेसा मे जी थी। Theresa May ji led British government ने क्या बोला था, एक बैक स्टॉप अरेंजमेंट का वो किया था। बैक स्टॉप अरेंजमेंट में भी यही बोला गया था कि एक तरीके की इंश्योरेंस पॉलिसी थी कि भले ही अगर यूके ईयू से अलग हो जाता तो भी नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में एक हार्ड बॉर्डर नहीं बनाया जाएगा, यानी आराम से फ्लो ऑफ गुड्स पीपल होता रहेगा। किसके किसके बीच में? आपका रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में और नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में। नॉर्दर्न आयरलैंड यूके का पार्ट है। तो ये बैक स्टॉप अरेंजमेंट पे तो नहीं माना बोरिस जॉनसन साहब ने, लेकिन बोरिस जॉनसन साहब ने जो ये Withdrawal Agreement बिल साइन किया था ईयू के साथ, उसमें नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल को जोड़ा गया था। और इस नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल का यही मेन एम था कि नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में जो हार्ड बॉर्डर है इसको आप लेके नहीं आओगे, इसको, इस बॉर्डर को आप पोरस ही रखोगे। यानी कि अभी देखिए यूरोपियन यूनियन में तो आपको पता है कि free movement of goods and services है। आप ये समझो कि जब तक यूके यूरोपियन यूनियन का पार्ट था, आराम से एक दूसरे जगह के जो प्रोफेशनल थे, जैसे कि फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स, डॉक्टर्स, वो एक दूसरे की कंट्री में जाते थे, ट्रेड करते थे, सब कुछ होता था। लेकिन इस हार्ड बॉर्डर के आने से अब रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के लोग नॉर्दर्न आयरलैंड में नहीं जा पाएंगे, यूके पे नहीं जा पाएंगे। तो पूरी कोशिश की गई, पहले थेरेसा मे के समय पे बैक स्टॉप अरेंजमेंट लगा के हार्ड बॉर्डर को हटाने की कोशिश की गई। सिमिलरली Withdrawal Agreement बिल में भी ये रखा गया कि बोरिस जॉनसन किसी भी तरीके का हार्ड बॉर्डर लेके नहीं आएंगे, लोग एक दूसरे के टेरिटरी में आराम से जा सकते हैं, सप्लाईज जा सकते हैं। लेकिन अब मिस्टर जॉनसन अपनी ही बात पर से पलट रहे हैं, अपनी ही बात पर से बैक ट्रैक कर रहे हैं। अब यहां पे एक बात बोली गई है कि देखिए ये सही नहीं है। 1998 में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसका नाम था गुड फ्राइडे एग्रीमेंट। इस गुड फ्राइडे एग्रीमेंट में किसी तरीके से आयरलैंड के अंदर जो वायलेंस हो रहा था उस वायलेंस को रोका गया था। उस समय पे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे टोनी ब्लेयर। टोनी ब्लेयर की सरकार का एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था और आयरलैंड में वायलेंस को रोक दिया गया था। नॉर्दर्न आयरलैंड ने बोल दिया था कि भैया हम इंग्लैंड में रहेंगे, ओके।
अब कहीं ना कहीं ये जो आपका इंटरनल मार्केट बिल है, जो कि एक हार्ड बॉर्डर को लेके आ रहा है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में, नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में, कहा जा रहा है कि भैया ये गुड फ्राइडे एग्रीमेंट के पास जो शांति आई है, इस शांति को कम कर देगा ये बिल। उसके बाद बोरिस जॉनसन की गवर्नमेंट क्या बोल रही कि जो इंटरनल मार्केट बिल है ना, ये जो चारों कंस्टिट्यूएंट्स हैं यूके के, यहाँ पे यूनिफॉर्म मार्केट बना देगा। ओके, बट प्रॉब्लम ये है कि आप सोचिए, ये जो चार के चार कंस्टिट्यूएंट्स है, चाहे आप वेल्स की बात कर लो यहाँ पे, चाहे आप नॉर्दर्न आयरलैंड की बात कर लो, चाहे आप स्कॉटलैंड की बात कर लो, इनको कहीं ना कहीं अपने लोकल फंक्शनिंग में ऑटोनॉमी दी गई है। और ये बोला जा रहा है कि इस इंटरनल मार्केट रिफॉर्म बिल के चलते एक यूनिफाइड मार्केट बनाने की कोशिश कर रहे हैं बोरिस जॉनसन, और ये जो यूनिफाइड मार्केट है ना, वो इनकी ऑटोनॉमी को छीन लेगा। अभी इनकी ऑटोनॉमी को छीन लेगा तो अच्छा नहीं होगा, इनकी तरफ से अपोजिशन आएगा। आप देखो अभी के लिए अगर आप नॉर्दर्न आयरलैंड की बात करो तो वहां पे नॉर्दर्न आयरलैंड को पूरा यूके की बात करो, पूरा यूके यूरोप का पार्ट था, तो यूके के जो रिगरस फूड हेल्थ और सेफ्टी रेगुलेशंस थे वो आपके ईयू के जो फूड सेफ्टी और हेल्थ रेगुलेशंस थे वो यूके में लगते थे। अभी यूके के मार्केट रिफॉर्म्स हट जाएंगे तो जो फूड हेल्थ और सेफ्टी रेगुलेशंस थे वो यूके में नहीं लगेंगे, अभी यूके के खुद के रेगुलेशंस आएंगे। और कहा जा रहा है कि यूएस का जो क्लोरीन वाला चिकन है वो खुलेआम यूके में बिकेगा। तो कुल मिला के ये भी बोला जा रहा है कि ईयू से हटने से ईयू के जो गुड हेल्थ और सेफ्टी से रिलेटेड रेगुलेशन है वो भी हट जाएंगे, तो कहीं ना कहीं यूके में जो प्रोडक्ट्स की क्वालिटी है वो भी गिरेगी। फिर ये भी बोला जा रहा है कि यूके की जो क्लाउट है ना वो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद कम हो रही है। कहां सेकंड वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर तक यूके एक बहुत पावरफुल देश था, दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर देश था, पूरी दुनिया पे इसने कब्जा रखा था। आप बाद में देखोगे सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो यूके की ताकत है वो लगातार बढ़ रही है। किसी तरीके से इसने अपनी सॉफ्ट ताकत को अपनी यूनिवर्सिटीज के थ्रू मेंटेन करके रखा है। यूके में one of the biggest college है Cambridge, London Business School, London School of Economics, London एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल सेंटर है, तो इसके चलते यूके ने किसी तरीके से अपने आप को टॉप इकोनॉमी में रख रखा है। बट कहीं ना कहीं वो जो ब्रिटेन के डोमिनेंस वाला एरा है वो जा चुका है, और ब्रिटेन अपने डोमिनेंस को लाना चाहता है, इसलिए ईयू के अंदर रख के वो अपने आप को फ्रांस और जर्मनी के बराबर नहीं बताना चाहता है। तो कुल मिला के बोला यह जा रहा है कि जो मिस्टर जॉनसन है और जो इनके स्पेशल एडवाइजर हैं डोमिनिक कमिंग्स, ये जो काम कर रहे हैं ना इंटरनल मार्केट रिफॉर्म बिल के, इसके बड़े लॉन्ग टर्म कंसीक्वेंसेस हैं और इसको इन्हें समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये यूके की और आयरलैंड की स्टेबिलिटी के बहुत ज्यादा अगेंस्ट जा सकते हैं, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। ओके, तो एक एनालिसिस था आपको मैंने बता दिया। नेक्स्ट आर्टिकल है India needs a rainbow recovery plan. इसमें क्या बोला जा रहा है भैया, ये बहुत ही आप कह सकते हो कि एक ब्रॉड आर्टिकल है, ठीक है।
यहां पे एक छोटी मोटी चीजों के बारे में बात नहीं हो रही, लंबी चीजों के बारे में बात हो रही। चलिए देखते हैं इसमें क्या बोला गया। कोविड नाइनटीन से जो वर्ल्ड दुनिया उभर रही है, इस दुनिया में आप एक एटीट्यूड के साथ डील नहीं कर सकते और वो एटीट्यूड है बिजनेस एज यूजुअल। मतलब कोविड नाइनटीन से हम बाहर निकल रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोविड नाइनटीन के आफ्टर इफेक्ट्स को रोकने के लिए हमको चीजों को मॉडिफाई करना पड़ेगा, रिफॉर्म करना पड़ेगा। अगर हम बिजनेस एज यूजुअल की थॉट प्रोसेस रखेंगे तो वो कंडीशंस जिनके चलते कोविड नाइनटीन आया है वो कंडीशंस और एक्साकरबेट हो जाएंगी और बढ़ जाएंगी। तो हमको एक जस्ट और सस्टेनेबल फ्यूचर बनाना है। इसके लिए यूरोप और यूएस में ऑलरेडी एक नई ग्रीन न्यू डील की बात हो रही है। तो पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में ग्रीन न्यू डील की बात हो रही है जहां पे क्लाइमेट और एम्प्लॉयमेंट पे ज्यादा फोकस रखा जाएगा और इसके बेसिस पे इकोनॉमिक रिकवरी कराई जाएगी। इंडिया में भी ये बोला जा रहा है कि हम अपने जीनियस हेरिटेज का इस्तेमाल करके एक रेनबो न्यू डील लाने की कोशिश कर सकते हैं। अब सवाल उठता है कि रेनबो न्यू डील का मतलब क्या है? तो ऑथर बोल रहे हैं कि by rainbow new deal I refer, मतलब author refers to a seamless integration of ecological protection and tackling of wealth inequality and economic vulnerability of several hundred of millions of people. यानी कि आर एंड डी के through rainbow nuclear sorry new deal के थ्रू हम कोशिश ये करेंगे कि जो वेल्थ इनइक्वालिटी है सोसाइटी में, जो इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटी है hundreds of millions of people के, इसको टैकल करेंगे इकोलॉजिकल प्रोटेक्शन के साथ। यहां पे ग्रीन नाम के शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, रेड नाम के शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, वो मैं बताता हूं क्यों। ग्रीन नाम के शब्द में आपका ओशंस, रिवर्स, डेजर्ट्स, माउंटेन्स सब आ जाते हैं। अभी डेजर्ट्स तो आप बोल सकते हो कि ग्रीन में नहीं आते हैं। ओवरऑल अगर बात की जाए तो एनवायरनमेंट का भी ध्यान रखना है, ठीक है। डेजर्ट्स हैं, ये एक लिमिट से ज्यादा फैल जाए, इसका भी ध्यान रखना है। साथ साथ हमारे देश के जो अलग अलग वल्नरेबल आप कह सकते हो सेक्शंस हैं, जैसे कि माइनॉरिटीज हैं, मल्टीपल जेंडर्स हैं, अलग अलग सेक्सुअलिटीज हैं, एलजीबीटी कम्युनिटी की यहां बात कर रही है, इन सबके राइट्स को हमको देख के चलना है। हमें किसी भी चीज को साइलो में नहीं देखना है। हमें अपने ओवरऑल ग्रोथ एंड प्रोग्रेस और फ्यूचर प्लान्स को किस इस तरीके से एग्जीक्यूट करना है कि हमारी इकोनॉमी भी बची रहे, हम सस्टेनेबल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी करें, हमारी सोसाइटी में जितने भी वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनको हम इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे पाए और साथ साथ से हम इकोनॉमिक ग्रोथ भी कर पाए। तो पहले की तरह जो हम कैपिटलिस्ट अप्रोच अपनाते थे उसको हमको ब्लाइंडली नहीं अपनाना है। ओके, तो इसमें आप कह सकते हो कि our most urgent task is to generate dignified sustainable livelihoods for the vast majority of the population workforce that is living today precarious life. आज की डेट में जो इतनी बड़ी आबादी गंदी जिंदगियां जी रही है, इसको हम एक अच्छी लाइफ देने की कोशिश करें, जो हम कर सकते हैं by regenerating and safeguarding country's soil, natural ecosystem, water, biological diversity and air. और हमको ये याद रखना है कि अगर हम इन चीजों को, सॉइल को, नेचुरल इकोसिस्टम्स को, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को, वाटर को, एयर को एक लिमिट से ज्यादा डिस्ट्रॉय करेंगे तो ये हम रिकवर नहीं कर पाएंगे। हमको इसे बचा के रखना है। तो ये कोविड नाइनटीन ने हमको याद दिलाया है कि हमें कहीं ना कहीं क्लाइमेट में फोकस मारना है।
तो भैया जो 20 करोड़ स्मॉल फार्मर्स, पेस्टोलिस्ट, फिशर्स हैं, ठीक है, इनको सस्टेन करने में हमें मदद करनी है, यानी सरकार को मदद करनी है। हमें स्विच करना है to organic ecological sustainable production, okay. और इस बात का ध्यान रखना है कि इन फार्मर्स, इन पेस्टोरलिस्ट और इन फिशर्स की जो फूड सिक्योरिटी है वो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी पे रहनी चाहिए। इनके पास खुद खाने के लिए पैसा नहीं होता है और ये दूसरों के लिए खाना बना रहे होते हैं। ये बहुत बड़ी आयरनी है इंडिया में। लोकल मार्केटिंग लिंक्स होने चाहिए। Okay, this would include over 10 million people who appear to have gone back to agriculture in the COVID-19 period. क्या बोला जा रहा है, कोविड नाइनटीन के समय पे माइग्रेंट क्राइसिस हो गई, तो जो लोग छोटी-मोटी नौकरियां करते थे शहर में उनकी नौकरियां चली गई, तो वो गांव वापस लौट गए। अभी एक करोड़ लोग एक्स्ट्रा हो गए हैं जो कि अभी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हो गए हैं, तो इनकी लाइफ का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पे ये जो रेनबो न्यू डील है इसको कुछ ऐसी लाइफस्टाइल्स और लाइवलीहुड्स को इनकरेज करना है जो कि substantial food, medicine, household items देता है सस्टेनेबल तरीके से, नेचुरल इकोसिस्टम का प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करके। अगर आप फॉरेस्ट बेस्ड लाइवलीहुड की बात करो तो वो 10 करोड़ लोगों को सपोर्ट कर सकता है एक सस्टेनेबल तरीके से, बर्बाद करके नहीं। लेकिन जो एक्सेस हमारी जो कंजम्पशन वाली कैपेसिटी है जिसमें एक्सेसिव एक्सप्लॉयटेशन होता है हमारे नेचुरल रिसोर्सेज का, वहां पे तो हमारे सारे के सारे जो भी रिसोर्सेज हैं वो उड़ जाएंगे। फिर यहां पे बोला जा रहा है कि रेनबो न्यूक्लियर डील में it would entail reviving and sustaining India's incredible diversity of crafts and decentralised production of most goods and services almost at all village and towns with a massive investment in MSMEs. MSMEs को बढ़ावा दीजिए। विलेज एंड टाउन्स में जो उनके लोकल क्राफ्ट है, हैंडीक्राफ्ट है, आर्किटेक्चर है, इनको रिवाइव करिए, इनको सस्टेन करिए। हालांकि अब ये बातें बहुत ज्यादा बेकार सी ही लग रही हैं क्योंकि आज की डेट में तो बड़े बड़े गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स घुस गए हैं, कहाँ वो कंपी, कहाँ ये लोकल लेवल के क्राफ्ट्स उनके साथ कंपीट कर पाएंगे। लोकल लेवल के क्राफ्ट्स तो तभी कंपीट कर सकते हैं जब सरकार प्रोएक्टिवली उनको सपोर्ट करे, और सरकार तो प्रोएक्टिवली कैपिटलिस्ट को ही सपोर्ट कर रही है, प्राइमा फेसी तो यही दिख रहा है। तो अगर सरकार सपोर्ट करती है तो भाई 200 मिलियन पीपल यानी 20 करोड़ लोगों को गेनफुली एम्प्लॉय किया जा सकता है। नरेगा जैसी स्कीम्स को रीओरिएंट करके, एक्सटेंड करके अर्बन लाइवलीहुड को सपोर्ट किया जा सकता है। नरेगा रूरल लाइवलीहुड को तो सपोर्ट कर ही रहा है। नरेगा के लाइंस पे बहुत समय से एक अर्बन लाइवलीहुड प्रोग्राम चलाए जाने की बात चल रही है, देखिए वो कब तक आता है। फिर आर एन डी के अंदर हमको पब्लिक हेल्थ के अंदर, एजुकेशन के अंदर, हाउसिंग के अंदर, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर काफी सारा पैसा खर्च करना पड़ेगा, ट्रेनिंग करानी पड़ेगी, मिलियंस ऑफ जॉब्स को क्रिएट करना पड़ेगा, डिजिटल नेटवर्क कम्युनिकेशन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये सब चीजें करनी पड़ेंगी ताकि मार्जिनलाइज पीपल को हम लोग एम्पावर कर सकें। यहाँ पे एक काम हम ये कर सकते हैं कि जो छोटी मोटी रोजमर्रा की जरूरत होती है, जैसे चप्पलें, footwear, furniture, soap, clothes, energy, इस तरीके की चीजों को कम्युनिटी रन यूनिट से बनाया जाए। तो ये जो बड़े-बड़े सौंदर्य साबुन, निरमा और ये जो आपके लक्स आते हैं, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल ना करके कम्युनिटी लेवल पे साबुनों को बनाया जाए। डेली नर्रा की जो चीज़ें हैं अगर वो कम्युनिटी लेवल पे बनाई जाती हैं तो इससे लाखों करोड़ों में पैसा बनाया जा, बचाया जा सकता है। तो वो लोग जो अपने घरों में एक मान लीजिए किसी एक बड़े से इलाके में कम्युनिटी रहती, कम्युनिटी का मतलब यहाँ पे मैं किसी रिलीजन या कास्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, एक लोकल एरिया में रहने वाले लोगों की बात कर रहा हूँ। अभी वो लोकल एरिया में रहने वाले लोग अपनी रोजमर्रा की चीजें मार्केट से खरीदेंगे। अगर वो लोग कुछ ऐसा ग्रुप बना लें जिसके चलते रोजमर्रा की चीजों को वो खुद मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दें, तो एक तो वो जो बाहर से खरीदते हैं वो खरीदना बंद हो जाएगा। इसके चलते उस कम्युनिटी में बहुत सारे लोगों को नौकरियां मिलेंगी, वो अपना पैसा भी बचा पाएंगे और अपनी रोजमर्रा की चीजों को खुद बना पाएंगे। लेकिन इन इनिशिएटिव्स के लिए बहुत प्रोएक्टिव लेवल पे सरकार का सपोर्ट चाहिए। बहुत सारे देश भर में गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम्स चल रहे हैं, जैसे कि कुदुम्बश्री नाम का प्रोग्राम चल रहा है केरला में, झारक्राफ्ट नाम का प्रोग्राम चल रहा है झारखंड में। ये दोनों प्रोग्राम बहुत न्यूज में थे, झारखंड नाम। तो यहाँ पे इस चीज को देखा गया है कि कहीं ना कहीं अगर स्टेट गवर्नमेंट सपोर्ट करती हैं इन लोगों को, सेंट्रल गवर्नमेंट सपोर्ट करती हैं इन लोगों को, तो ये चीजें कर सकते हैं। Womens, Dalits, Adivasis, landless, LGBT communities, इन सबको एम्पावर करने की जरूरत है। हमारे जो फॉरेस्ट हैं, ग्रासलैंड से coastal, marine areas, biodiversity, water, wetlands, इन सबको बचाने की जरूरत है। फिर ये बोला जा रहा है कि अमीरों को टैक्स लगाओ, दो परसेंट वेल्थ टैक्स लगाइए, तैंतीस परसेंट इनहेरिटेंस टैक्स लगाइए। तो अगर आप one percent of the richest of India पे टैक्स लगाओगे तो आराम से आपको पास इतना पैसा आ जाएगा जितना टोटल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रिकवरी पैकेज है, जो 20 लाख करोड़ मई 2020 में हमारे सरकार ने लॉन्च किया था। इससे ज्यादा पैसा वेल्थ के ऊपर, मतलब वेल्दी इंडिविजुअल्स के ऊपर आप टैक्स लगा के कर सकते हो। लेकिन बात तो यही है, हमारा जो एक ये क्रम से देश में जो इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट है वो इस वजह से कम माना जाता है कि सरकार टैक्स बहुत लगाती है, और यहाँ तो वेल्थ टैक्स और इनहेरिटेंस टैक्स लगाने की बात कर रहे हो, तो बहुत मिसमैच सा हो रहा है। जो भी पॉलिसीज यहाँ पे ऑथर ने बताई है, ऑथर ने खुद मानी है कि कहीं ना कहीं सरकार ये करने वाली नहीं है। सरकार बहुत सारी चीजों की प्रोडक्शन को, बहुत सारी चीजों की सप्लाई चेन्स को प्राइवेट सेक्टर को दे रही हो, और ये ऑथर प्राइवेट सेक्टर के बजाय कम्युनिटी लेवल पे इन चीजों को करने की बात कर रहा है। तो दोनों में बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा, बहुत तगड़ा पॉलिसी मिसमैच है यहाँ पे। तो आशीष कोठारी जी ने इस आर्टिकल को लिखा है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching friends. मैं अपनी वीडियो को यहाँ खत्म करता हूँ, थोड़ी लंबी हो गई, but it's okay, good bye.